Hey guys this is Abhilash और आज मैं रिव्यू करूंगा मिस परफेक्ट सीरीज का। मिस परफेक्ट सीरीज आपको मिलेगी Disney Hotstar ऐप पर। ओरिजिनली ये एक तेलुगु सीरीज है बट ये हिंदी ऑडियो में भी आपको मिल जाएगी। इस सीरीज में है टोटल आठ एपिसोड जिनका रन टाइम है ट्वेंटी फाइव टू थर्टी मिनट्स और जॉनरा है रोमांटिक कॉमेडी। तो इस शो की शुरुआत होती है लावण्या नाम की एक लड़की से, जो कि क्लीनिंग को लेकर बहुत ज्यादा ऑब्सेस्ड है। मतलब हम सबकी लाइफ में एक वो इंसान है जिसे थोड़ी सी गंदगी दिखते ही फिर उसका खून उबाल मार जाता है और फिर वो हर छोटी चीज का पोस्टमार्टम कर करके साफ सफाई में लग जाती है। तो ये वही कैरेक्टर है। तो लावण्या का प्रमोशन हो जाता है और वो हैदराबाद शिफ्ट हो जाती है और उस वक्त पीरियड चल रहा होता है अर्ली लॉकडाउन का। तो लावण्या के साथ सिचुएशन कुछ ऐसी होती है कि वो कुछ इंफॉर्मेशन देने पहुंचती है अपने पड़ोसी को, बट उसका पड़ोसी ये सोच लेता है कि वो काम वाली बाई है। बट लावण्या भी इस पूरी मिसअंडरस्टैंडिंग को क्लियर नहीं करती, वो उसके घर पे काम वाली बाई बन भी जाती है क्योंकि इस नेबर का घर जो है वो डेली बेसिस पे बहुत गंदा होता है और लावण्या को वो साफ सफाई करने में मजा आता है। तो ये है शो की ओवरऑल स्टोरी और don't worry, ये स्पॉइलर बिल्कुल नहीं है, ये मैंने आपको पहले एपिसोड का भी 15-20 मिनट एक्सप्लेन किया है। तो अब सबसे पहले स्टोरी की बात करें तो देखो, स्टोरी कुछ पोर्शन में इंटरेस्टिंग है बट बाकी जगहों पर ये फ्लैट चलती है, क्योंकि शो देखते वक्त मेरी एक ही नीड होती है और वो है लॉजिक के साथ खिलवाड़ मत करो। बट जैसे जैसे ये स्टोरी आगे प्रोग्रेस करती है वैसे वैसे लॉजिक्स आपको कम होते हुए नजर आएंगे। जैसे कि जब लावण्या एक इंफॉर्मेशन देने अपना पड़ोसी के घर जाती है, ये तब के तब ही सारी मिसअंडरस्टैंडिंग क्लियर कर सकती थी बट तब उसने नहीं किया। फिर ये अगले दिन जानबूझकर दोबारा जाती है ताकि वो इस मिसअंडरस्टैंडिंग को क्लियर कर पाए, बट वो तब भी क्लियर नहीं करती। और फिर बाद में होता यह है कि लावण्या एक कंपनी में एचआर होती है और उसी कंपनी में एक एम्प्लॉय होता है, यही वाला बंदा जो कि उसका नेबर ही है, तो ये उसको नौकरी से निकाल देती है। और फिर ये उसका रीजन देती है कि अगर ये नौकरी छोड़ देगा या फिर मैं उसको नौकरी से निकाल दूंगी तो ये शेफ बनने की तैयारी कर सकता है, क्योंकि इस आदमी को खाना बनाना बहुत पसंद है। यार अगर तुम इतनी ही अच्छी एचआर होती तो तुम्हें पता होता कि एक होटल में शेफ बनने के लिए आपको एक होटल मैनेजमेंट की डिग्री चाहिए होती है। तो यार फिर ऐसे करके ना देखो, हर एक एपिसोड में बहुत सारे लॉजिक्स मिल जाएंगे आपको जिनकी बहुत बेरहमी से हत्या हुई है। बट इस राइटिंग में मैं एक चीज को अप्रिशिएट करना चाहूंगा कि कॉमेडी के नाम पर इस शो में कोई भी कैरेक्टर जबरदस्ती कॉमेडी नहीं कर रहा है। हर एक एपिसोड में अगर एवरेज लगाया जाए तो दो तीन जगहों पर आपको जेन्युइन लाफ या स्माइल वाले मोमेंट्स मिल जाएंगे। बट ये वाला जो एक्सपीरियंस है उसे मैं रोम कॉम जॉनरा में नहीं डाल पाऊंगा, इस चीज को मैं डालना चाहूंगा ड्रामा जॉनरा में। और फिर अगर आप इस पूरे शो को देखते हो तो फिर आपको एक चीज समझ में आएगी कि इसका ट्रीटमेंट रोम कॉम वाला था भी नहीं। ये शो आपको फील होगा नाइनटीज वाली स्लैपस्टिक कॉमेडी मूवी जैसा। तो ये तो हुई स्टोरी की बात, अब आगे करते हैं एक्टिंग वाली बात। तो सबसे पहले लावण्या राव के रोल में हमें दिखती है lavanya tripathi और इन्होंने बहुत अच्छी परफॉर्मेंस डिलीवर की है। मतलब इनमें पोटेंशियल है बट इस शो में हंड्रेड परसेंट यूज नहीं हुआ है। फिर इनके बाद आते हैं अभिजीत, जिन्होंने रोल किया है रोहित का, जो होते हैं इनके नेबर। तो इनकी एक्टिंग भी अच्छी थी, बीच बीच के कुछ एपिसोड्स में थोड़ी सी ओवर एक्टिंग जैसी फील हुई मुझे, but still it was an honest effort, तो ठीक है। इनके बाद आती हैं अभिज्ञा, जिन्होंने रोल किया है ज्योति का। ये होती है लावण्या और रोहित की काम वाली बाई। तो इनकी एक्टिंग भी अच्छी थी और इनफैक्ट इनका जो स्टोरी आर्क था वो भी अच्छा चलता है। बट आफ्टर एपिसोड फोर इनका स्टोरी आर्क पूरे तरीके से भुला दिया जाता है, तो थोड़ा सा उसको एक्सप्लोर किया जाना चाहिए था और स्टोरी के हिसाब से इनको भी मौका नहीं मिला कि ये अपना हंड्रेड परसेंट।
दे पाए, बट जितना भी था मुझे अच्छा लगा। अब अगर बात करें टेक्निकल डिपार्टमेंट्स की, जैसे कि cinematography, art and production design और साउंड डिजाइन, तो उन सब का काम ठीक है, उनसे कोई भी शिकायत नहीं है, ना तो अंडरवेलमिंग सा काम है और ना ही ऐसा कुछ वाव फैक्टर ये शो में ऐड करते हैं। So overall it was decent. अब फाइनली डायरेक्टर हैं इस शो के विश्वक खांडेराव, और इनका काम देखो ओवरऑल ठीक है, बट मुझे लगता है कि थोड़ा सा और ध्यान दिया जा सकता था कि ये शो बनाने के पीछे इनका मकसद क्या है, वो इस शो के थ्रू ऑडियंस को क्या डिलीवर करना चाहते हैं, फिर क्या ये शो उस रोम कॉम वाली लाइन को पकड़ पा रहा है या नहीं, और जो कैरेक्टर्स इसमें डम्ब से डम्ब डिसीजन लिए जा रहे हैं तो वो ऑडियंस को अच्छे लगेंगे या फिर क्रिंज। तो ऐसे सब सवालों पे आई थिंक इन्हें अपनी टीम के साथ थोड़ा सा और वर्कआउट करना चाहिए था। बाकी ओवरऑल ये एक बहुत एवरेज सा वन टाइम वॉच शो है, बट अगेन अगर आपको मेरे जैसे लॉजिक्स चाहिए तो फिर मैं रिकमेंड करूंगा कि आप इस शो में हाथ मत डालो, इट्स नॉट वर्थ इट। और बाय चांस अगर आप देखने बैठ भी जाते हो तो सिर्फ दो एपिसोड ध्यान से देख लो कि भाई किस किस के क्या क्या नाम है, और उसके बाद अगर आप अपने घर में कामों पे बिजी हो जाते हो और ये शो बैकग्राउंड में चल रहा है तब भी ये शो आपको समझ में आ जाएगा, मतलब आपका अटेंशन कम डिमांड करता है ये शो। पेरेंटल गाइडलाइंस में इस शो में कोई गालियां नहीं है, न्यूड सीन्स नहीं है और सेक्स सीन्स नहीं है। और ये है मेरी साइड से इस शो की रेटिंग। बट अगर आप लोगों ने ये शो ऑलरेडी देख लिया है तो मुझे भी कमेंट सेक्शन में लिखकर बताओ कि आपका क्या एक्सपीरियंस था। और ये रिव्यू अगर आपको हेल्पफुल और लॉजिकल लगा तो लाइक और सब्सक्राइब भी करते हुए जाओ। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट रिव्यू में, तब तक ध्यान रखो अपना। Be awesome, bye bye.